क्यों पवन सिंग के मुंबई वाले घर जैसा घर किसी भी भोचपूरिया कलाकार का नहीं है एक्सेप्ट रवी किशन जी हाँ रवी किशन को छोड़ दे तो भोचपूरी इंडस्ट्री में ऐसा कोई नहीं है इतना महंगा घर किसी भी सुपस्टार का हो आपको यह बता दे कि इससे पहले आपने जितने भी वीडियोज देखे होंगे आपने इंटीरियर तो नहीं देखा होगा पवन सिंग के घर का लेकिन अभी हाल ही में पवन सिंग लाइव आया थे और उन्होंने अपने घर का इंटीरियर दिखाया वाकई बहुत ही खुबसूरत इंटीरियर है वाइट और ब्लू कलर का इस्तिमाल बहुत ही जादा किया गया है वाइट कलर आप सभी जानते हैं पीज के लिए है और ब्लू कलर आखों को सुकून देता है और आपको बता दे कि जिस तरह की लाइटनिंग की गई है पवन सि जी हाँ, ये विदेशों से मंगाई गई है और तो और पवन सिंग इससे पहले भी जिस घर में रहते थे उसके भी interior decoration बहुत ही खुबसूरत था और पवन सिंग के घर के जो पर्दे है, जो curtain है वो भी काफी खुबसूरत है और उनके घर के एकोडिंग ही उसको लगाया गया है साथ ही साथ पवन जब लाइव आये थे तो उन्होंने अपने घर का थोड़ा सा व्यूज दिखाया था उनके घर में दिवालो पर वुडिन वर्क है जो अमोवन आपने बॉलिवूड हॉलिवूड स्टार्स के घर में देखे होंगे पवन सिंग पहले अंधेरी में रहा करते थे अब वो गोरी गाउं जैसे पौश इलाके में रहते हैं वैसे आपको बता दे मुंबई के अंधेरी और गोरी गाउं इस्थित जो फ्लैट्स की कीमते ही हैं वो तकरीबन पान से साथ करोड या फिर उससे भी उपर होती है और उसमें इंटीरियर डेकोरेशन का खर्चा भी जबर जस्ताता है तो भाई जो लोग ये कहते हैं कि पवन सिंग से काफी जादा अमीर है खेसारी लाल यादाओ और भी कई भोचपुरिया इस्थास तो हम आपको ये बता दे कि पवन सिंग के सिर्फ ये एक फ्लैट्स की बात हमने की है यानि एक घर की बात की है उनके अमोमन जितने भी फ्लैट्स है मुंबई में वो मुंबई के पौश इलाके में ही है ना कि मीरा रोड जैसे इलाके में आपको ये भी हम बता देते हैं कि भोचपुरी के जादा तर जो एक्टर हैं एक्ट्रस हैं वो मीरा रोड में ही रहते हैं जहां पर खेसारी लाल याद और रानी चेटर जी आमरपाली दूबे काजल रागवानी जैसे सुपस्ठार रहते हैं लेकिन जहां पर पवन सिंग रहते हैं आप वहां पर भोचपुरी के बहुत कम कलाकारों को रहते देखेंगे वहां पर रहने वालों की संख्या जादा तर बॉलिवुड फिल्मों में काम करने वाले लोगों की होती हैं भूच पुरी जगत की हाट और मुसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना मिलकुल न भूली